नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, आइए आज हम सभी जानते हैं कि खरबूजे में होते हैं कौन कौन से औषधीय गुण, खूब खाना चाहिए इनको ताकि आप इसका लाभ उठा सकें। यही है आज का टॉपिक आप सभी के लिए। खरबूजा गर्मी में आसानी से मिल जाने वाला फल है। यह रसीला फल स्वाद में बहुत मीठा होता है और स्वास्थ्य के लिहाज से भी बहुत महत्वपूर्ण होता है। खरबूजा खाने से शरीर में पानी की कमी नहीं होती है। आइए जानते हैं खरबूजे के इन्हीं गुणों के बारे में जिनकी वजह से आपको रोज़ इसका सेवन करना ही चाहिए। खरबूजे में विटामिन की प्रचुर मात्रा पाई जाती है। विटामिन ए, बी सिक्स के साथ साथ फोलिक एसिड और फाइबर जैसे शरीर के लिए ज़रूरी तत्व खरबूजे में पाए जाते हैं। इसके अलावा खरबूजे में कैलोरी कम और फाइबर ज़्यादा होता है। इसके सेवन से भूख मिटती है और कैलोरी भी आप एक नियंत्रित मात्रा में लेते हैं। इसके अलावा यह फल पेट में जाकर के तुरंत नहीं पचता है, जिसकी वजह से आपको जल्दी जल्दी भूख नहीं लगती है। जी हाँ, इसके अलावा खरबूजे में विटामिन सी और बीटा कैरोटीन यौगिक होते हैं। ये यौगिक आपके शरीर के मुक्त कणों से लड़ते हैं और उन्हें ख़त्म करते हैं। ये मुक्त कण शरीर की कोशिकाओं के लिए हानिकारक होते हैं। मुक्त कण कोशिकाओं पर हमला करते हैं और कैंसर के विकास का कारण बनते हैं। खरबूजे में एडेनोसिन नामक एंटीकोएगुलेंट पाया जाता है, जो ब्लड सर्कुलेशन को ठीक करता है और खून का थक्का नहीं जमने देता है। इसीलिए इसके नियमित सेवन से दिल से संबंधित बीमारियां दूर रहती हैं, इसलिए भी इसका सेवन करते रहना चाहिए। खरबूजा कब्ज की समस्या दूर करता है। अगर आप पाचन की समस्या से जूझ रहे हैं तो खरबूजा खाइए। खरबूजे में मौजूद पानी की मात्रा भोजन के पाचन में सहायक होती है। इसमें पाए जाने वाले मिनरल्स पेट से जुड़ी समस्याओं को दूर करके पाचन क्रिया को तंदुरुस्त या दुरुस्त करते हैं। स्किन में कनेक्टिव टिश्यू पाए जाते हैं। खरबूजे में पाए जाने वाले collagen protein in connective tissue में कोशिका की संरचना को बनाए रखता है। कोलाजन से जख्म भी जल्दी ठीक होता है और त्वचा को मजबूती मिलती है। अगर आप लगातार खरबूजा खाएंगे तो चेहरा आपका चमकने लगेगा। खरबूजे में डायूरेटिक यानी कि मूत्रवर्धक क्षमता काफ़ी अच्छी होती है। इस कारण इसे किडनी की बीमारियों को ठीक करने के लिए प्रयोग किया जाता है। यह एक्जिमा को कम करता है। अगर खरबूजे में नींबू मिला करके इसका सेवन किया जाए तो इससे गठिया की बीमारी भी ठीक हो सकती है। इसके अलावा खरबूजे में विटामिन ए बहुत अधिक मात्रा में पाया जाता है, साथ ही इसमें बीटा कैरोटीन भी पाया जाता है। इसीलिए इसके नियमित सेवन से आंखें स्वस्थ रहती हैं और आंखों से जुड़ी कोई भी परेशानी आपको नहीं होती है। ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।